यहाँ देखिए क्वेश्चन है, सात एक्स माइनस पंद्रह वाई बराबर दो, एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन, विलोपन विधि से हल करें, ठीक है। ध्यान समझिएगा मेरे भाई, इस क्वेश्चन को कैसे बनाएंगे। यहाँ पर सबसे पहले लिखेंगे सात एक्स माइनस पंद्रह वाई बराबर दो, इसको मानेंगे क्या, समीकरण वन। और यहां पर लिखेंगे एक्स प्लस दो वाई बराबर तीन, इसको लिखेंगे समीकरण दो, ठीक है। अब देखिए हम क्या करेंगे, विलोपन विधि से जब भी आपको हल करना हो तो यहां से y को हटाते हैं या x को हटाते हैं, ठीक है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, देखिए यहां पर करेंगे मेरे भाई यही, यहां पर हम y को हटाएंगे, ठीक है। तो y को हटाएंगे तो कैसे लिखेंगे, यहां पर इस y में जिस संख्या से गुणा है, ठीक है, इसको हम ऊपर गुणा करते हैं, यानी y में जिस संख्या से किससे गुणा है, दो से है, यहाँ पर दो से गुणा करेंगे, ठीक है। और इस y में जिस संख्या से गुणा है उसको हम किससे गुणा करेंगे, कहाँ गुणा करेंगे, नीचे, यानी समीकरण दो में। तो y में देखिए किस संख्या से मेरा भाई गुणा है, पंद्रह से, तो इसमें हम गुणा करेंगे पंद्रह से, ठीक है। अब यहाँ पर दो में सबसे गुणा होगा तो सात दूनी कितना होगा, चौदह एक्स माइनस पंद्रह दूनी कितना होगा, तीस वाई, तो ये हुआ आपका तीस वाई बराबर दो दूनी कितना हुआ, चार, तो ये हुआ आपका चार, मतलब इस दो से सब में गुणा होगा, ठीक है। अब नीचे पंद्रह है, इस पंद्रह से सब में गुणा करेंगे, ठीक है। तो पंद्रह में एक्स से जब गुणा होगा तो यहाँ पर लिखेंगे पंद्रह एक्स प्लस दो वाई यहाँ पर है, यहाँ पंद्रह है, तो पंद्रह दूनी कितना हुआ, तीस वाई बराबर पंद्रह तिया कितना हुआ, पैंतालीस, ठीक है, पंद्रह तिया पैंतालीस। अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, अब यहाँ पर प्लस है, यहाँ पर माइनस है मेरे भाई, ठीक है। जब भी आपको प्लस माइनस हो तो लिखते हैं जोड़ने पर, और साइन क्या करते हैं, चेंज नहीं करते हैं। तो यहाँ पर लिखेंगे जोड़ने पर, जोड़ने पर साइन चेंज नहीं होता है, जोड़ने पर हुआ, और जोड़ने पर साइन क्या होता है, चेंज नहीं होता है। ये हुआ प्लस माइनस आपस में क्या हुआ, कट गया, और चौदह एक्स और पंद्रह एक्स को जोड़ देंगे तो कितना एक्स हो जाएगा आपका, उनतीस एक्स। ये हुआ आपका उनतीस एक्स बराबर पैंतालीस और चार को जोड़ लीजिए, तो पैंतालीस और चार जोड़ेंगे कितना होगा, पैंतालीस और चार जब जोड़ देंगे तो ये होगा आपका उनचास। और यहाँ पे देखिए उनतीस है, उनतीस शॉर्ट के मतलब क्या है, गुणा में है, इधर जाए तो क्या होगा, भाग होगा। यहाँ पे लिखेंगे एक्स बराबर उनचास बटा में उनतीस, ये हुआ आपका क्या, एक्स का मान। अब क्या करते हैं, y का मान निकालते हैं। तो y का मान कैसे निकालेंगे, इस x के मान को हम यहां पर रख देंगे या इस x के मान को यहां पर रख देंगे, ठीक है। चलिए तो हम क्या करते हैं, ये इक्वेशन आसान मतलब इजी है, इसमें हम क्या करते हैं, x का मान भर देते हैं। तो x plus दो वाई बराबर तीन, x का मान भरेंगे कितना, उनचास बटा में उनतीस प्लस दो वाई बराबर तीन। अब देखिए उनचास बटा में उनतीस क्या है, प्लस में, इधर जाता है क्या होगा, माइनस होगा, यानी यहां पर लिखेंगे दो वाई बराबर तीन माइनस उनचास बटा में उनतीस।
और यहाँ पर क्या नीचे एलसीएम मतलब नीचे में एक मान लेते हैं। अब यहाँ पर लिखेंगे दो वाई बराबर उनतीस और उनतीस यहाँ देखिए एक है, यहाँ पर क्या है उनतीस है, यानी ऊपर तीन में उनतीस से मल्टीप्लाई होगा। यहाँ पर लिखेंगे तीन मल्टीप्लाई उनतीस माइनस उनचास, ठीक है। अब यहाँ पर क्या करेंगे, दो वाई बराबर उनतीस में अब तीन से गुणा करते कितना होगा, नौ तरीके कितना सत्ताईस, नौ तरीके सत्ताईस और तीन दूनी छह, छह और दो आठ, सतासी माइनस उनचास बटा में उनतीस, ठीक है। अब सतासी में जब उनचास से गुणा करें, उनचास मतलब घटा लेंगे, यानी सत्रह में से कितना घटाएंगे नौ, तो कितना आएगा मेरे भाई, तो दो वाई बराबर आपका होगा सत्रह में से नौ घटा लीजिए तो आठ, और आठ में से चार मतलब आठ है तो चार है यहाँ पर, तो सात में से चार जाएगा तो कितना बचेगा तीन, ये हुआ आपका उनतीस, ठीक है। और दो इसमें किसमें है, शॉर्ट के, इसका मतलब क्या है गुणा में, इधर जाए तो क्या होगा भाग होगा, ठीक है। अब यहां पर y बराबर लिखेंगे अड़तीस बटा में उनतीस, और यहां पर नीचे में मल्टीप्लाई, भाग का मतलब क्या है, नीचे में मल्टीप्लाई दो से करेंगे, तो ये हुआ आपका उन्नीस, ठीक है। तो यानी y बराबर आपका होगा उन्नीस बटा में उनतीस, ठीक है। तो ये हुआ y बराबर उन्नीस बटा उनतीस और y बराबर x बराबर उनचास बटा में उनतीस। धन्यवाद। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा लीजिए।